तो मैं आपको सिर्फ सिंपल सा एक आउटलुक दे देता हूँ ताकि आप समझ पाओ। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि हम लोग जैसे जैसे वेबसाइट को स्क्रॉल कर रहे हैं, सबसे पहले तो ये जो ऑटोमेटिक एनिमेशन आपको होता हुआ दिख रहा है ये क्या है, तो ये देखेंगे अभी क्या है लाइन आइटम के हेल्प से, ठीक है। लाइन आइटम जैसे ही आपने सेंटर किया तो ये पार्ट जो है ये भी सेंटर में आ गया, और हमें क्या चाहिए था, ये सारी कुछ लेफ्ट से स्टार्ट होना चाहिए। इमेजेस है, इसको भी हम लोग सीखेंगे कैसे ये सारे इमेजेस हम लोग पहले यहाँ से हमें निकालना ही पड़ेगा वेबसाइट। दिल दे दिया। तो दोस्तों ठंडी ठंडी माहौल हो चुकी है और हमारे पास ये एक्चुअली चाय नहीं है, कॉफ़ी नहीं है, दूध है, ठीक है। काफ़ी ज़रूरत है इसकी। अभी मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब चल रही थी तो इस वजह से मम्मी ने बोला दूध पी लो बेटा, और साथ ही साथ इधर हेयर कट भी हो चुका है, मम्मी के डांट का असर है सब कुछ। चलो इसको पीते रहेंगे। बट हाँ, बात करते हैं अब जो आपका बहुत दिनों से जिसका इंतज़ार था वो घड़ी आ गई है, मतलब कि Polaroid का नेक्स्ट जो है आपको चीज़ें दिखेंगी। और ये क्या सामने खुला हुआ है, इसको एक्चुअली हमारा पहला ही वाला पार्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, चलो ठीक है। तो हम जो बात कर रहे हैं वो सेकंड वाली जो हमारी पार्ट थी वेबसाइट की, Polaroid जो अभी तक आप देखते आ रहे थे, ये रहा वो वेबसाइट, और आपको नहीं दिख रहा होगा, अब दिखेगा, ठीक है। तो ये Polaroid वाली वेबसाइट हमने इतना क्रिएट कर लिया था और ये एक्स्ट्रा दिख रहा है क्या, तो ये नहीं है भैया, हम चलेंगे वापस से और I two camera dot Polaroid dot com, ये है वो वेबसाइट जो कि हम लोग क्रिएट करने जा रहे हैं। और ऊपर से एक नैप बार गायब हो गया, ठीक है। हमने बड़ी मेहनत से बनाया था एक नैप बार और वो एक नैप बार चला गया, कोई बात नहीं, आ जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ तक बना लिया था। अब ये वाला पार्ट हम लोग जल्दी जल्दी कवर करेंगे और इस वीडियो में ये वाला पार्ट हम लोग सीखेंगे कैसे क्रिएट कर रहे हैं, और ये साथ ही साथ, ठीक है। तो आ जाओ, आज हम लोग यही सीखने जा रहे हैं, तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। और मेरा एक बस इतना सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने फर्स्ट पार्ट इसका नहीं देखा है तो वो जाके देख लो, आई बटन में उसका लिंक है। और हम लोग आज आगे बढ़ रहे हैं, बाकी बातचीत होते रहेगा, ठीक है। तो आ जाओ, मैं सबको पहले कट कर दूंगा, फालतू की चीज़ें जो मेरे पास ऑलरेडी खुली हुई है, बहुत सारे टैब्स वगैरह, पता नहीं क्यों गाने सुन रहा था मैं एक्चुअली, तो वो गाने वाने सब डिलीट करने होंगे। और यहाँ पे ऑडियो कैप्चर, ठीक है, ओके। तो हम आते हैं अपने कोड में और हमारे पास ये रहा कोड हमारा, ठीक है। तो हम जो है पार्ट थ्री बनाएंगे, यहाँ पे पार्ट टू बना चुके थे, तो पार्ट थ्री पे आते हैं, पार्ट थ्री, ठीक है। पार्ट थ्री के अंदर जो है हमें एक जो बनाना है वो Canvas पे क्रिएट करना है। कहने का मतलब ये है कि हम सीधा सा Gravity Coding दिख रहा था भैया, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है, अगर आप नए हो तो। तो हम बात कर रहे थे Canvas पे हम जो चीज़ें क्रिएट करेंगे वो यहाँ पे हम बनाएंगे। पार्ट थ्री बना रहे हैं, आ जाओ पार्ट थ्री को कुछ हाइट और विड्थ दे देते हैं, नीचे आ जाओ और नीचे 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 ये, ठीक है। आ, हम यहाँ पे एक्चुअली पार्ट थ्री बना रहे हैं तो हम उसको डिवाइड कर दे रहे हैं, पार्ट थ्री यहाँ से हम क्रिएट कर रहे हैं। आ जाओ, डॉट पार्ट थ्री, विड्थ हमने दिया, अरे भैया ठीक है, विड्थ हमने दिया कितना, हंड्रेड परसेंट। और उसके साथ साथ जो है हम क्या देंगे यहाँ पे, हाइट, ठीक है। हाइट देना जरूरी है क्या, नहीं, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे ओवरफ्लो हिडन करेंगे, ठीक है। ओवरफ्लो एक्स एक्सिस जो रहेगा वो हमारा क्या रहेगा, हिडन रहेगा, ठीक है। हमने इतना सिर्फ इसको वेट दिया, हाइट हम इसको नहीं दे रहे हैं, ठीक है। हाइट क्यों नहीं दे रहे, क्योंकि हमें नहीं पता है कि उसके अंदर कितने बड़े एलिमेंट आने वाले, कितने दूर तक, मतलब कि स्क्रॉल कितना हो रहा है, हमें कोई आइडिया नहीं है। इस वजह से हम इसको कोई हाइट ही नहीं दे रहे, वो जितना भी इसके अंदर आएगा वो ऑटोमेटिक जो है हाइट लेता चला जाएगा, ठीक है।
तो यही इस वजह से हमने इसको हाइट नहीं दिया, बस एक्स जो है ओवरफ्लो कर दिया हिडन, मतलब कि एक्स एक्सिस में जो भी बाहर जाएगा चीज़ वो दिखना नहीं चाहिए हमें। क्लियर है? अब आ जाओ, इसके अंदर हम क्या बना रहे थे, Canvas बना रहे थे, Canvas पे हम बनाएंगे चीज़ें, Canvas, ठीक है। तो Canvas बनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे Canvas को कुछ हम देंगे, बट उसके लिए टारगेट करना अच्छे से आना चाहिए। पार्ट थ्री के अंदर, या पार्ट थ्री के अंदर जो हमने Canvas बनाया है उसको हम टारगेट कर रहे हैं और उसको हम क्या देंगे, हम उसको मिनिमम हाइट देंगे, ठीक है। मिनिमम हाइट कितना देंगे, हंड्रेड वी एच, ठीक है। हंड्रेड वी एच हमने दिया मिनिमम हाइट, बट उससे भी पहले एक काम करते हैं, इसको मिनिमम हाइट नहीं देते, इसको हम देंगे मैक्स हाइट और विड्थ, ठीक है। मैक्स हाइट कितना हम दे दें, हंड्रेड वी डब्ल्यू दे दे, वी डब्ल्यू, ठीक है। और मैक्सिमम हाइट, ठीक है, मैक्सिमम हाइट कितना दे देते हैं, हंड्रेड वी एच, ठीक है। ये हमने दे दिया कितना मैक्सिमम विड्थ और मैक्सिमम हाइट जो है हमने Canvas का रख दिया हंड्रेड वी डब्ल्यू, मतलब कि हंड्रेड वी डब्ल्यू के अंदर जो हमारा शो होगा, आप चाहते हो यहाँ पे परसेंटेज रख सकते हो, बट अगर आप इसको आप देखोगे ना तो यहाँ पे एक चीज़ आपको शो होगा, वो नीचे वाला जो है पार्ट आपका स्क्रॉल बार आ जाएगा, ठीक है। अभी नहीं आ रहा क्योंकि हमने कुछ अभी दिया नहीं है उतना चीज़ें, जब इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे आपको सिर्फ ब्लैंक स्पेस एक नज़र आ रहा होगा, ठीक है। तो ये ब्लैंक स्पेस हट जाएगा, अभी के लिए दिख रहा है, दिखने दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये जो हमने वी डब्ल्यू रखा ना, इसमें एक प्रॉब्लम ये क्रिएट होगा कि नीचे आपका एक स्क्रॉल बार आएगा, तो उसको भी हम लोग हाइड कर लेंगे, उसकी टेंशन नहीं है। हमें टेंशन इस बात की लेनी कि ये सीखेंगे अभी कैसे हम जो है चीज़ों को करेंगे। तो अब इतना बनाने के बाद हम चलते हैं, इतना हमारा काम हो गया, बेसिक सा काम था। इसको हम लोग सिंपली क्या किए, एक पार्ट थ्री बनाया, पार्ट थ्री के अंदर एक Canvas बनाया, और Canvas के बाद अब हम लोग सीधा क्या करेंगे, JavaScript के कोड पे मूव करेंगे। तो हमने जेएस ऑलरेडी यहाँ पे फाइल बना के रखा था, पिछले वीडियो में ही क्रिएट कर लिया था, अगर नहीं देखा तो वापस से बोल रहा हूँ, जाओ उसको पहले देखो, देन इसके बाद इसको देखो, समझ में आ जाएगा चीज़ें, क्लियर। यहाँ पे हमने लिंक भी किया है JavaScript वाली चीज़ें। तो अब एक काम करेंगे, इन दोनों का भी काम है नहीं तो मैं इसको इधर करता हूँ, सीधा जो JavaScript वाला पार्ट ओपन करता हूँ सिर्फ और सिर्फ। और अब क्या करना हमें वो सुनो, सबसे पहले हमें जो है GSAP की सीडीएन चाहिए, क्योंकि हम जो भी एनिमेट करेंगे स्क्रॉल पे करेंगे। तो चलो GSAP की सीडीएन चाहिए, तो GSAP की सीडीएन हम लेके आते हैं कहाँ से, गूगल से। यहाँ सर्च करते हैं GSAP सीडीएन, ठीक है, GSAP सीडीएन हमने सर्च किया। आ जाओ पहली वेबसाइट पे, और यहाँ पे हम दो यहाँ से यूज़ करेंगे सीडीएन। पहला तो हमारा GSAP का सीडीएन ही हो गया। आ जाओ स्क्रिप्ट के ऊपर जस्ट इसको पेस्ट करो, और एक हमें चाहिए क्या, scroll trigger. जब भी हम क्या कर रहे हैं, स्क्रॉल कर रहे हैं, तो scroll trigger के लिए हम क्या लगा रहे हैं, ये वाला scroll trigger, ये वाला सीडीएन हम इसको यूज़ कर रहे हैं, क्लियर है। यहाँ पे आ जाओ, इसको कर देंगे पेस्ट, ठीक है। बोलो भैया हो गया पेस्ट, तो हो गया, एक्चुअली कुछ नहीं, चलो ठीक है, पेस्ट हो गया। तो पेस्ट होने के बाद अब वापस से हम आते हैं स्क्रिप्ट डॉट जे एस में, और हमें क्या चाहिए, कुछ और रिक्वायरमेंट है क्या, तो होगा तो हम कर लेंगे, वैसे तो कोई रिक्वायरमेंट है नहीं। हमारा मेन जो है JavaScript वाला पार्ट, मतलब कि सीडीएन में हमें सिर्फ दो ही सीडीएन चाहिए था, ठीक है। अब हम एक फंक्शन बनाएंगे, बट फंक्शन हम बाद में बनाएंगे। पहले हम जो एक काम करते हैं कि यहाँ पे हमें जो है जिस पे हमें ड्रॉ करना, मतलब कि Canvas पे हमें ड्रॉ करना, तो हम सबसे पहले Canvas को अपने इसमें लेके आते हैं JavaScript में, ठीक है। तो मैं कॉन्स्ट के अंदर सेव कर रहा हूँ Canvas को, ठीक है। Canvas को मैंने सेव किया कॉन्स्ट के अंदर, और यहाँ से क्या करेंगे, डॉक्यूमेंट डॉट क्यूरी सेलेक्टर, और क्यूरी सेलेक्टर में हम क्या कर रहे हैं, जो भी हमारे किस किसके अंदर है, डॉट पार्ट थ्री के अंदर जो हमारा क्या है, Canvas है, ठीक है। Canvas को हम क्या किया, यहाँ पे सेलेक्ट किए, ओके। ये हमारा कहाँ स्टोर हो गया, ये हमारा एक कांस्टेंट नाम के वेरिएबल में जिसका नाम Canvas है उसमें हमने सेव कर लिया। एक्चुअली नाम सेव हमने इसलिए रखा क्योंकि हमें Canvas इजीली याद रहेगा, तो हमने उसी नाम से रख लिया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम हम इसको करेंगे एक और काम, कॉन्स्ट, और यहाँ पे कॉन ठीक है भैया क्यों दिक्कत कर रही है, हाँ तो हम यहाँ पे एक कॉन्टेक्स्ट नाम से एक और बनाएंगे वेरिएबल, और सॉरी कांस्टेंट बना रहे हैं, और उसमें क्या कर रहे हैं, Canvas के जो टूल हैं उसको हम गेट कर रहे हैं, ठीक है। Canvas डॉट गेट कॉन्टेक्स्ट, ठीक है, कॉन्टेक्स्ट, और इसमें जो हम क्या कर रहे हैं, टू डी एलिमेंट जो इसके पास है हम वो मांग रहे हैं, इससे भैया आप टू डी एलिमेंट हमें दे दो, ठीक है। ये पार्ट जो है हमने क्या किया, सिंपली पहला लाइन ये लिखा कि हमने अपना जो Canvas है उसको टारगेट किया, HTML का जो भी आपको अगर कोई भी चीज़ चाहिए तो वो क्या करते हो, क्वेरी सेलेक्टर से ही लेके आते हो, ठीक है। दूसरा हमने क्या किया, कॉन्टेक्स्ट के अंदर जो है क्या चीज़ सेव कर लिया, ये जितने भी Canvas के टू डी एलिमेंट है, ठीक है, टू डी जो चीज़ें हमें यूज़ करनी है वो सारे क्या किया हमने यहाँ पे सेव कर लिया, ठीक है। अब आगे आ जाओ, हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, अब हम Canvas की विड्थ और हाइट को निकाल रहे हैं, ठीक है। Canvas डॉट विड्थ कितना होना चाहिए, ओ भैया Canvas डॉट विड्थ, ठीक है, विड्थ कितना होना चाहिए Canvas की, तो Canvas की विड्थ जो है विंडोज़ की जो इनर हाइट है वो हम कर दे रहे हैं, ठीक है, इनर, अरे भैया इनर, इनर, ठीक है, इनर विड्थ, और उसके साथ साथ हम क्या कर रहे हैं, Canvas की जो इनर हाइट है वो हम करेंगे यहाँ पे, ठीक है, इनर हाइट, इनर हाइट, ठीक है, और यहाँ पे भी चेंज कर लेंगे, हाइट कर लेंगे, Canvas डॉट हाइट, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, Canvas डॉट विड्थ में हमने क्या सेट कर लिया, Canvas की जो मतलब हमारा जो स्क्रीन का इनर हाइट है वो और इनर विड्थ और हाइट मतलब दोनों हमने क्या किया, इसको सेट कर लिया। कहाँ से, ये जो आपका चीज़ दिख रहा है यहाँ पे, ये क्या है एक्चुअली आपका जो ये पार्ट है, देखो अभी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हमें शो हो रहा है, ठीक है, बट यहाँ पे कोई भी हमें जो चाहिए वो शो नहीं आ रहा, बट हाइट और विड्थ हमें शो हो रहा है। यहाँ पे जितनी भी चीज़ें हैं, ये आपका क्या हो गया, टॉप नैब बार से लेके बॉटम तक जो है आपका क्या हो गया, इनर हाइट हो गया, और लेफ्ट से लेके राइट तक स्क्रॉल बार के अंदर जो भी चीज़ें वो क्या हो गया, इनर विड्थ हो गया, ठीक है। तो ये हमारा क्या होगा, इनर हाइट और इनर विड्थ। अब जो भी हमें काम करना है किसके अंदर करना है, इसी के अंदर करना है, ठीक है। तो हम एक काम और करेंगे कि जब भी हमें जो है क्या कि अभी मान लो ये, बट हम चाहते हैं इसको रिस्पॉन्सिव करना, ठीक है, जब क्योंकि हमें रिस्पॉन्सिव बनाना है, तो अगर आप इसको रिस्पॉन्सिव जब बनाओगे तो ये क्या होना चाहिए कि जब भी हम इसको छोटा बड़ा करें तो ये क्या होना चाहिए, ऑटोमेटिक रिसाइज हो जाना चाहिए, ठीक है। अभी हमने कुछ डाला नहीं है इस वजह से नहीं दिख रहा, बट ठीक है दिखेगा आगे। तो हम उसके लिए भी पहले बना लेते हैं Windows dot add event listener हम लगाएंगे, क्योंकि जब भी कुछ हमें चेंजेस करना होता है, या तो आप माउस पे कर रहे हो, अभी क्या चीज़ हम कर रहे हैं, इसको रिसाइज कर रहे हैं, तो रिसाइज पे हम क्या करेंगे, Windows dot add event listener, और हम क्या करेंगे यहाँ पे रिसाइज हम कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ देखो रिसाइज है, रिसाइज में हम क्या कर रहे हैं, एक फंक्शन लगाएंगे, मतलब फंक्शन बनाएंगे, लगाएंगे थोड़ी पहले बनाएंगे तब तो लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हम क्या बना रहे हैं कि Canvas का जो हाइट है वो ऑटोमेटिक, देखो यहाँ सजेशन आ गया मेरे को, तो मैं डायरेक्ट ही कर दे रहा हूँ, ठीक है। Canvas में हम क्या कर रहे हैं, Canvas विड्थ जो है अब हम क्या सेट करेंगे, विंडो का जो इनर विड्थ है, मतलब कि अगर हम इसको छोटा भी कर रहे हैं तो ये पार्ट जो है मेरा जितना हम छोटा कर रहे हैं अब वो हमारा देखो पार्ट आ रहा है, पहले नहीं आ रहा था, ठीक है। अगर मैं इसको देखो ये लाइन अगर हटा दूँ, ठीक है, पहले वाला जो पार्ट था अगर मैं इसको हटा दूँ तो अभी देखो क्या हो रहा है, इतना है, ठीक है, बट इसको अगर मैं छोटा कर रहा हूँ तो ये देखो, ये देखो इतना ही रह रहा है, पूरा स्क्रॉल नहीं हो पा रहा, मतलब हंड्रेड परसेंट हाइट नहीं हो रहा। तो वो क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, रिसाइज का, ठीक है, कि जब भी हम रिसाइज कर रहे हैं उस टाइम वो वैल्यू अपडेट नहीं हो पा रही है, ठीक है। तो आपको पता है कि Canvas नहीं पता तो बता दे रहा हूँ, जब भी Canvas में आप काम कर रहे हो, रिसाइज कर रहे हो, ये सारी चीज़ें, तो उसके लिए आपका जो है ऑटोमेटिक जब आपका विड्थ और हाइट इंक्रीज हो रहा है तो उस हिसाब से आपको एडजस्ट करना पड़ता है। तो हम क्या कर रहे हैं, वही चीज़ यहाँ पे एडजस्ट करेंगे, ठीक है।
अब इसके आगे देखो, अब कितना भी आप हाइट और विड्थ घटा लो बढ़ा लो, ये देखो फुल विड्थ और फुल हाइट में ही आ रहा है, क्लियर है। देखो मैंने छोटा कर दिया बट ये देखो छोटा में भी आ रहा है। तो इस तरीके से जो है हमें चीज़ों को करना है। अब इसके आगे एक और हम इसमें जो है अभी तो नहीं, आगे जो है एक और रेंडर फंक्शन बनाएंगे जो कि हमारा इसके अंदर आएगा, क्योंकि जब भी हम रिसाइज करेंगे तो वो रेंडर फंक्शन बार बार चलना चाहिए। और मेरा यहाँ पे जो है ठंडा हो रहा है तो इसको भी थोड़ा पीते रहना, हाँ ठीक है। तो हम जो है आगे एक रेंडर फंक्शन बनाएंगे तो उसको भी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, बट ठीक है अभी के लिए रहने देते हैं, उसको हम बाद में यूज़ करेंगे। आ जाओ, अब हम क्या यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं, जितने भी हमें अब फाइल चाहिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ हमें लगाना है इमेज, तो इमेज लगाने के लिए हम क्या करेंगे, फंक्शन बनाएंगे, ठीक है। फंक्शन के अंदर हम क्या बना रहे हैं, फाइल्स के नाम से एक फंक्शन बना रहे हैं और उसके अंदर हम इंडेक्स पास कर रहे हैं पैरामीटर के तौर पे, ठीक है। और उसमें हम क्या करेंगे, अब उसमें एक हम वेरिएबल सेव कर रहे हैं डेटा के नाम से, और उस डेटा में हमें क्या चाहिए, टोटल जितने भी इमेजेस है वो चाहिए, ठीक है। तो वो हम किसके अंदर रखेंगे, बैकटिक के अंदर, क्लियर है। जो भी आपको इमेजेस चाहिए वो आप किसके अंदर रखोगे, बैकटिक के अंदर, ठीक है। तो अभी आप मान लो कि लोकली अगर आप सेव करते हो कोई भी इमेज जो है, अगर आप लोकली सेव करते हो तो उसको पता ही है आपको कैसे करते हैं। सिंपली आप जो है स्लैश जो भी आपकी फाइल है एसेट्स में रखा है, इमेज में रखा है, वहाँ से कर लेगा, ठीक है। बट हम चाहते हैं कि ये जो है हम इसी के वेबसाइट से उठा लें, तो वहीं चलते पहले Polaroid, ठीक है, I two camera Polaroid dot com, ठीक है। तो यहाँ से जो है हमें ओके थोड़ा सा लोड हो जाने दो, उसके बाद हम देखते हैं इसको। ओके, राइट क्लिक किया हमने, इंस्पेक्ट किया और यहाँ नेटवर्क में आ गया। और नेटवर्क में आने के बाद आप चाहो तो सीधा इमेज पे क्लिक करके एक बार इसको रिलोड कर सकते हो वापस से। तो हम इसको करते हैं रिलोड और थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं। व्हाट्स न्यू हट जाओ, बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। थोड़ा स्क्रॉल कर लेते हैं, चीज़ें दिखेंगी, ठीक है। अब हमारे पास देखो यहाँ पे इमेज, जितने भी इमेज इन्होंने यूज़ किए वो सारे इमेज आ गए हमारे पास, ये देखो, ठीक है। यहाँ से ये फर्स्ट इमेज है, देन ये सेकंड इमेज है, ये थर्ड इमेज, इस तरीके से जो है इमेजेस है हमारे पास। अगर मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता जाऊँ तो ये जो पार्ट है आपको हो सकता है दिखे, थोड़ा सा और इसको ऊपर कर सकते हैं क्या, नहीं कर सकते फिलहाल के लिए तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो इतने इमेजेस थे क्या, नहीं, और भी नीचे है। इस तरीके से जो इमेज आप करोगे तो बहुत सारे यहाँ इमेजेस है, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है यहाँ पे, या तो आप इस इमेज को डाउनलोड कर लो, और एक्चुअली हैप्पी दिवाली, ठीक है, तो उसका वो आवाज़ आ रहा है। तो यहाँ पे जो है बहुत सारे हमारे पास जो इमेजेस है, तो आप चाहो तो इसको एक एक करके सेव कर सकते हो, यहाँ save image as, but we are programmer and we are developer, तो हम इतना बड़ा रिस्क तो लेंगे नहीं, इतना टाइम हमारे पास है नहीं कि हम पर्टिकुलर जो है एक एक इमेज का यूआरएल कॉपी करेंगे, यूआरएल या फिर हम डायरेक्ट यूआरएल यूज़ करेंगे, इसलिए बात करें यूआरएल का। या चाहो तो आप इमेज को सेव भी कर सकते हो। तो उसके लिए आप एक काम कर सकते हो, सिंपली क्या बना लो, एक फंक्शन बना लो, ठीक है। मतलब कहने का मतलब है कि सारे लिंक को आप एक बार में निकाल लो, कैसे निकालेंगे अब वो देखते हैं, ठीक है। आ जाओ, अभी जो है हमारे पास सिंपल एक लिंक है, एक लिंक को यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, राइट क्लिक करके, सॉरी इसमें राइट क्लिक करेंगे, कॉपी इमेज यूआरएल, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, पेस्ट करो। यहाँ क्या दिख रहा है आपका, एक काम करो नोटपैड ओपन कर लो, वहाँ पे क्लियर नजर आएगा, ठीक है। और या फर्स्ट स्क्रीन पे आ जाओ, सेकंड स्क्रीन पे कोई नहीं देख रहा अभी आपको, ठीक है। ये हमारा पहला है, ठीक है। और हम आखिरी इमेज को देखते हैं, क्योंकि हम, मुझे जहाँ तक चांसेस है इसके कि ये जो है सीक्वेंस वाइज में होंगी। अगर मैं यहाँ पे भी उठा के देखूँ कॉपी इमेज यूआरएल और यहाँ पे पेस्ट करूँ तो यहाँ पे कुछ इमेज में यूआरएल में चेंजेस हो रहे हैं क्या, यहाँ देखो ये पूरा का पूरा सेम है यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक सेम है, सिर्फ कहाँ चेंज हो रही है ट्वेंटी टू, बाकी फिर इसके बाद जो ये पूरी की पूरी जो है चीज़ें सेम है। कहने का मतलब यूआरएल सब सेम है, बस फोटो का जो है यहाँ पे नाम चेंज है, तो वो जीरो वन जीरो टू इस तरीके से होगा। हमने ट्वेंटी टू इमेज देखा, हम आखिरी इमेज पे जाते हैं, कितने इमेजेस हम वो फाइंड आउट करते हैं, ठीक है।
कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, नीचे नीचे नीचे, और जाओ जाओ, ठीक है, आ जाओ। अभी भी ये काफ़ी नीचे आ गए हम, ठीक है, यहाँ तक आई थिंक ये लास्ट इमेज होना चाहिए, क्योंकि इसके बाद ये इमेज चेंज हो जा रहा है। राइट क्लिक करते हैं, copy image, copy image URL और यहाँ पे करते हैं पेस्ट, ठीक है, मतलब 168। तो हमारे पास पता चल गया कितना इमेज है, टोटल 169 इमेज है, क्योंकि यहाँ जीरो जीरो से स्टार्ट हो रहा है, तो 169 इमेजेस है हमारे पास। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से कॉपी पेस्ट करेंगे क्या, इसको हम कॉपी करके, और आप बोलोगे भैया इसको कॉपी किया और इसको जो है सॉरी इसको यहाँ पे किया हमने पेस्ट, ऐसा करके फिर यहाँ वन टू चेंज करेंगे, ऐसा क्या, तो भैया कर सकते हो ऐसा, ठीक है, बट हम ऐसा करेंगे नहीं। थोड़ा सा जो है हम टेक्निकल चीज़ें हैं, हमें पता है कि हमने पढ़ा ऑलरेडी कि जब ये सब चीज़ें हमें चेंजेस करने होते हैं तो हम जो है कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं, ठीक है। तो भाइयों काफ़ी हैप्पी दिवाली हो रहा है बाहर, बहुत सारी आवाज़ें आ रही हैं। मैंने अभी थोड़ी देर के लिए म्यूट किया था, मतलब कट किया यहाँ से वीडियो, क्योंकि बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी बाहर से। हाँ, तो हम बात कर रहे थे ये जितने भी हमारे पास यू आर एल है उसको हम कैसे यूज़ करेंगे, आ, मतलब कि हमें जो है पूरा यू आर एल चाहिए एक बार में। तो आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, मेरे पास एक ऑलरेडी प्रोग्राम लिखा हुआ है, तो हम वो चीज़ देख लेते हैं थोड़ा सा। आ, मेरे पास डाउनलोड फोल्डर में कुछ हमने पहले ही बना के रखा है, ठीक है, लिंक जनरेटर के नाम से, तो इसको मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा तो कोई बात नहीं, अभी दिखेगा, ठीक है, आ जाओ। कुछ नहीं, नॉर्मल हमारा HTML फाइल है जिसमें हमने सिर्फ एक बॉडी के अंदर क्या रखा है, ऑन लोड एक जनरेशन मतलब जी ई एन नाम से एक हमने फंक्शन बनाया, उसको हमने बस कर दिया, ठीक है। जब भी हम लोड कर रहे हैं तो क्योंकि लाइव सर्वर से हम लोड करेंगे तो बस हमें एक डिव के अंदर क्या पूरा यूआरएल दे देना, बस HTML में हमने इतना लिखा, ठीक है। और जो अब पार्ट है वो हमारा JavaScript वाला पार्ट है। हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे टाइप जो है हमारा क्या है JavaScript का है, ठीक है, टेक्स्ट हमें सिर्फ चाहिए, तो उसके लिए हमने यहाँ पे स्क्रिप्ट फाइल लगाया। और अब हमें यहाँ पे एक फंक्शन बनाया, फंक्शन के अंदर हमने क्या किया, अरे हमें चाहिए, मतलब कि हमें डेटा चाहिए किसके फॉर्म में, अरे के फॉर्म में, मतलब कि एक एक करके सीक्वेंस में हमें डेटा चाहिए, ठीक है। वैल्यू कितना हमने वो यहाँ पे रखा, तो अभी मैंने देखा क्या लास्ट हमारा वैल्यू कितना था यहाँ पे, आ जाओ 168, ठीक है। तो 168 एक्चुअली हमें यहाँ 169 तक नहीं, ठीक है, 168 ही है, ठीक है, एक्चुअली 169 होना चाहिए था यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे 169 होगा क्योंकि हमारा वैल्यू जीरो से स्टार्ट हो रहा था, तो वो 169 हो जाएगा टोटल। आ जाओ यहाँ पे। अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे फर्स्ट वाला देखो, सब में क्या यूआरएल में पहले यहाँ पे जीरो है, ठीक है, जीरो वन आएगा, मतलब फिर टू आएगा, फिर थ्री आएगा, मतलब सिंगल डिजिट, जितने भी सिंगल डिजिट वाली चीज़ें हैं उसको हम किसके अंदर रख रहे हैं, इसके अंदर रखेंगे, ठीक है। वन टू नाइन ये क्या है, सिंगल डिजिट है। तो हमने क्या किया, यहाँ से यहाँ तक जो यूआरएल रखा, यूआरएल में सिर्फ ये वाला जो पार्ट है, हम क्या किए, यहाँ पे पांच डिजिट है, अब देखो दो दो चार और एक पाँच, ठीक है, हमने सिर्फ यहाँ पे चार रखा है। चार रखने के बाद क्या किया है, यूआरएल के अंदर let A is equal to इतना हमने ये डाल दिया, और उसके बाद क्या क्या है यहाँ पे लेट बी, और उसके बाद का जो रिमेनिंग पार्ट है वो यहाँ पे हमने लिखा है। और उससे पहले हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे फॉर लूप चला रहे हैं, क्या कि आई जो है जीरो से स्टार्ट करो और कहाँ तक लेके जाओ, टेन तक, मतलब टेन से कम तक, एक कम मतलब नाइन, ठीक है। कब तक चलना चाहिए, टेन तक, तो मतलब टेन से एक कम मतलब नाइन तक, और एक एक वैल्यू प्लस करते गए। और उसके बाद हमने क्या किया, अरे के थ्रू पुश कर दिया किसके बीच में, ए और ये बी के बीच में हमने क्या किया, आई का वैल्यू पुट कर दिया, ठीक है। तो सेम क्या हुआ हमारा, अब जो यूआरएल आएगा इसके बीच में, मतलब कि ये जो पार्ट है इसके बाद हमारा क्या आएगा, यहाँ पे वन आएगा, ठीक है।
मतलब जीरो आएगा फिर वन आएगा फिर टू आएगा, इस तरीके से करके हमारे पास नाइन तक यहाँ पे आ जाएगा। सिमिलरली हमने क्या किया यहाँ पे जो डबल डिजिट है मतलब टेन टू नाइन्टी नाइन उसको हमने क्या किया यहाँ पे बना लिया इस तरीके से, सेम वही जो ऊपर काम किया यहाँ पे वही काम किया। और यहाँ पे ये वाला यूआरएल तो हमारा सेम है, ठीक है। हमने क्या किया यही यूआरएल को उठाया और यहाँ पे देखो अब तीन डिजिट रखा है क्योंकि हमने दो डिजिट का यहाँ पे ऑलरेडी पता है कि दो डिजिट हमें बनाना है। और यहाँ पे सेम काम हमने किया क्या, let I is equal to इतना, और आई कब तक चलेगा 99 टाइम्स, ठीक है, मतलब 99 जो है हमें चलाना है। और एक एक वैल्यू प्लस हो रही है सी यहाँ पे हमने, और यहाँ पे क्या बी, यही वाला जो है क्योंकि लास्ट वाला तो यूआरएल सेम है हमारा, लास्ट में तो कोई चेंजेस करना है नहीं, तो यही वाला हम रख रहे हैं, ठीक है। और इसके अंदर क्या किया हमने पुश कर दिया, सेम प्रोसेस सब में सेम है, बस हमें डिजिट चेंज करना तो एक एक यहाँ से हटा देगा। देखो यहाँ पे हमने दो किया क्योंकि यहाँ पे हमें तीन डिजिट वाली चीज़ें चाहिए, ठीक है। एक्चुअली वन सिक्सटी नाइन हो गया, ठीक है। तो सेम हमारा इस तरीके से और क्या किया, कॉन्सोल डॉट लॉग अरे हमने निकाले, मतलब कॉन्सोल पे प्रिंट किया एक्चुअली। तो ये जो है हमने क्या किया, मतलब सेकंड तीन डिजिट वाली चीज़ है उसको यहाँ पे हमने रखा और यहाँ पे सेम वही प्रोसेस किया। कहाँ से स्टार्ट होगा हंड्रेड से, और यहाँ पे इज इक्वल टू नहीं होगा क्योंकि वन सिक्सटी एट था तब इज इक्वल टू लेके चल रहे थे, अब वन सिक्सटी नाइन है तो एक माइनस ही रखेंगे। और यहाँ पे आई प्लस प्लस करके हमने सेम वही अरे में जो है वैल्यू पुश कर दिया और यहाँ पे कॉन्सोल डॉट लॉग करके अरे का आप कॉन्सोल में भी देख सकते हो, बट हमें कहाँ चाहिए, डिव में चाहिए। जो हमने यहाँ पे डिव बनाया, ये तो यहाँ पे हमने जो बॉडी में डिव बनाया उसके अंदर हमें चाहिए था, ठीक है। तो हमने क्या किया, डिव को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया कैसे, क्यूरी सेलेक्टर से, और डिव के अंदर आपको पता है कैसे जो है आ, हम आपको डॉम मैनिपुलेशन ऑलरेडी पढ़ा पढ़ाया होगा, अगर नहीं पढ़ाया तो कोई बात नहीं ब्रो, आप चाहो तो हमारा कोर्स इनरोल कर सकते हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। हम लोग सब कुछ बहुत डिटेल से ये सारी चीज़ें पढ़ाते हैं, बहुत सारी चीज़ें, ये तो छोटी मोटी चीज़ आपको बता रहे हैं, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हम लोग ऐसे ही डेप्थ में पढ़ते हैं क्योंकि ये सारी चीज़ें आपको जानना जरूरी है, जब तक बेसिक नॉलेज नहीं होगा तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते, ठीक है। तो अभी क्या है, यहाँ पे हमने क्या किया, डॉम मैनिपुलेशन करके यहाँ पे इनर HTML में हमने क्या किया, अरे को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। जो भी हमारा वैल्यू था उसको हम क्या कर रहे हैं, ज्वाइन कर रहे हैं, और उसके साथ साथ बी आर टैग के साथ, ठीक है, मतलब एक लाइन के बाद एक लाइन, एक लाइन ऐसे करके हमारा आएगा, ठीक है। अब हम इसको एक बार अगर रिलोड कर दे गो लाइव करके, तो आप देखो क्या शो हो रहा है। ये देखो हमारे पास टोटल जितने भी इमेजेस थे उसकी लिंक हमारे पास आ चुकी है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम करेंगे इसको कॉपी। अगर आपको नहीं दिख रहा तो मैं थोड़ा सा प्लस कर सकता हूँ, तब आपको दिखेगा। ये दिख रहा पूरा का पूरा आपके पास यूआरएल जनरेट होकर आ गया एक बार में, ठीक है। हमें कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ी, राइट क्लिक करके कॉपी इमेज फिर चेंजेस, कुछ नहीं। पढ़ाई इसीलिए था, ठीक है, इसीलिए तो पढ़ा था JavaScript. तो आ जाओ, ये काम हो गया हमारा। हम यहाँ से कॉपी किए और हम वापस से चलते हैं अपना, कहाँ गया हमारा कोड, ये वाला, ठीक है। और हमने जैसा बात किया यहाँ पे बैकटिक के अंदर हम सारे कोड को पेस्ट करेंगे, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया, ठीक है। ये देखो पूरे के पूरी इमेजेस जो है यहाँ पे हमने पेस्ट कर दी, क्लियर है। ये देखो काफ़ी लंबा हो गया, तो एक काम करो अभी के लिए इसको कर देते क्लोज, ठीक है। क्लोज किया। अब जो है हम एक और काम करेंगे यहाँ पे, क्लोज करने के बाद ओके, इसको करने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा, एक एक लाइन को हमें स्प्लिट करना पड़ेगा क्योंकि हमें जो ये सारे जो डेटा है वो हमें अरे के फॉर्म में वापस से चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे रिटर्न, ठीक है, लेकिन उससे ही पहले इसको करना पड़ेगा टर्मिनेट। यहाँ पे रिटर्न करेंगे, रिटर्न में हम क्या करेंगे, data dot split, data dot split, और स्प्लिट के किससे हम कर रहे हैं, जो भी हमारा न्यू लाइन है वहाँ से हमें स्प्लिट करना है। तो हम न्यू लाइन के लिए क्या लिखते हैं, स्लैश एन, और स्लैश इधर वाला नहीं, ठीक है, ये वाला।
ओके, और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इंडेक्स में हम जो है सबको रख रहे हैं। क्लियर है, ये लाइन क्लियर हो गया कि हम जो फंक्शन बना रहे हैं उसमें कितने जितने भी हमारे पास इमेजेस है उसकी हमने यूआरएल पेस्ट कर दी। अगर आपको ये यूआरएल नहीं चाहिए तो आप चाहो तो उसको डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। अगर आपका रिक्वेस्ट आएगा कि कैसे इसको इमेज को सब एक बार में एक क्लिक पे कैसे डाउनलोड करते हैं तो वो भी मैं बता दूँ, कोई बड़ा बात नहीं है, ठीक है। ईजी है, बहुत ईजी प्रोसेस है उसका, वो भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, लेकिन आपका कमेंट आना जरूरी है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो बता देना, ठीक है, वो भी मैं सिखा दूँ कैसे एक क्लिक पे आपको पूरी की पूरी इमेज जो है वो डाउनलोड हो जाएंगी, ठीक है। बस यूआरएल आपके पास होना चाहिए, जैसे कि अभी हमने यूआरएल निकाला वैसी तरीके से आ जाओ। अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम बना रहे हैं कॉन्स्ट और उसके बाद हम एक फ्रेम बनाएंगे क्योंकि हमें जो है फ्रेम काउंट चाहिए, कितने हैं फ्रेम वो भी हमें तो निकालना पड़ेगा ना। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एक कॉन्स्ट फ्रेम काउंट बना रहे हैं और उसके अंदर हम क्या वैल्यू पुट कर रहे हैं, 169, ठीक है, क्योंकि हमारे पास टोटल इमेजेस कितने हैं 169। आपको आइडिया था, ठीक है, यहाँ से कितना हमने निकाला अभी हमने देखा था, ठीक है। तो 169 हमारे पास टोटल इमेजेस है, तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे फ्रेम काउंट 169 कर रहे हैं। याद रखो जो भी यहाँ पे आप फ्रेम काउंट लिखोगे उतनी ही आपकी जो फ्रेम है वो नजर आएगी वहाँ पे, ठीक है। अगर आप 100 लिखते हो तो 100 ही फ्रेम तक वो लोड लेगा, अगर आप 50 लिखते हो तो वो 50 ही फ्रेम लोड लेगा, बट हमारे पास टोटल इमेजेस हमें शो करने हैं तो कितनी है 169, तो टोटल कितना शो करेगा 169। अब आगे आते हैं, ठीक है, यहाँ पे एक कॉन्स्ट इमेज के नाम से बनाएंगे, ठीक है, इमेजेस, और इसमें क्या कर रहे हैं हम ब्लैंक एरे बना रहे हैं कि हमें जो है इसके अंदर जितने भी अरे हैं, ठीक है, मतलब कि जितने भी हमारे पास इमेजेस आएंगे वो इसके अंदर आएंगे। तो हम अभी एक ब्लैंक एरे रख रहे हैं और अभी जो इसके अंदर हम वैल्यू पुट करेंगे, कैसे इसके अंदर सारे जो है आएंगे वो हम बात करेंगे, ठीक है। तो आ जाओ यहाँ पे कॉन्स्ट इमेज सीक्वेंस एक बनाते हैं, एस ई क्यू, ठीक है। और अरे यार इतना आवाज़ आ रहा है, ठीक है। तो हमें जो क्या करना है यहाँ पे हम फ्रेम बनाएंगे, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे हमने क्या किया, फ्रेम बनाया, फ्रेम कितना बनाया, सॉरी हाँ फ्रेम हमने बनाया, फ्रेम इमेज सीक्वेंस। एक्चुअली हमें कहाँ से शो करना है वो भी आप डिसाइड कर सकते हो, किसके थ्रू, इसके थ्रू, ठीक है। तो हम चाहते हैं हमारा जो फ्रेम जीरो से स्टार्ट हो। अभी आप देखोगे तो कुछ शो होगा नहीं आउटपुट, इसलिए मैं आउटपुट दिखा नहीं रहा हूँ आपको, ठीक है। आउटपुट एक्चुअली हमारे यहाँ शो हो रहा था ना ये, ठीक है। तो अभी कुछ भी आउटपुट शो नहीं होगा क्योंकि जब तक हमने पूरा कोड नहीं लिखोगे ना, इसमें यही दिक्कत है, जब तक आप पूरा कोड नहीं लिखोगे तब तक पूरा हमारा शो होने वाला है नहीं, क्योंकि चीज़ें वैसी ही है, ठीक है। Canvas पे आप ड्रॉ करते हो जब तक इसका पूरा कंप्लीट नहीं होता तब तक आपका इमेज ही शो नहीं होता है, क्लियर है। तो अब आगे आ जाओ, इमेज सीक्वेंस हमने बना लिया, फ्रेम कहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, हम जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। अब इसके आगे हमें क्या करना है वो देखो, तो इसके आगे हमें क्या करना है कि सारे जो इमेजेस है उसको हमें लूप में जो है पहले से ही लोड करके रखना पड़ेगा, कि जब आपका वेबसाइट लोड हो गया उसी टाइम क्या करो कि आप जितने भी इमेजेस है उसको लोड कर लो पहले ही। अगर आप ये काम नहीं करते हो तो फिर क्या होगा कि आप जब स्क्रॉल करोगे तो वो इमेज जो है उस टाइम लोड लेगा, तो वो काफ़ी जो है दिक्कत क्रिएट करेगा। तो हमें ऐसा नहीं करना, हमें क्या करना है कि स्मूथ सा अगर आपको स्क्रॉलिंग दिखाना है, थ्री डी इफेक्ट दिखाना है, जो कि आप देख पा रहे हो जब भी हम यहाँ क्या कर रहे हैं स्क्रॉल कर रहे हैं इस वेबसाइट में, तो अगर मैं इसको कट कर दूँ तो यहाँ पे जब भी स्क्रॉल कर रहा हूँ तो ये काफ़ी स्मूथ हमें देखने के लिए मिल रहा है। तो ये कैसे है, पहले से ही लोड हो चुका है इमेज, तो हमें भी क्या करना पड़ेगा, पहले से ही इमेज लोड करके रखना पड़ेगा। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे फॉर लूप लगाएंगे और फॉर लूप के अंदर हम क्या करेंगे, let I is equal to zero, ठीक है। और उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, आई की जो वैल्यू वो हम फ्रेम काउंट से डिसाइड करेंगे, ठीक है। फ्रेम काउंट हमने ऑलरेडी ऊपर बनाया है, यहाँ पे जितने भी हमारे पास फ्रेम काउंट है उतना हम क्या कर रहे हैं, इसको एक माइनस की तरफ रख रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या कर रहे हैं, आई प्लस प्लस, ठीक है, एक एक वैल्यू जो है वो इंक्रीज होता जाएगा। उसके बाद अब लूप चलाना हमें, तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे कॉन्स्ट, ठीक है, इमेज, इमेज में हम क्या सेव कर रहे हैं, इमेज, न्यू इमेज, ठीक है, न्यू इमेज, ओके। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसमें इमेज का एस आर सी गेट कर रहे हैं, इमेज डॉट एस आर सी, और एस आर सी कहाँ से हमें मिलेगा, फाइल के जो हमारा आई है उससे मिलेगा, ठीक है। मतलब फाइल्स के अंदर जो भी हमने ये क्रिएट किया ना, यहाँ से ये चीज़ हमें मिल रहा है। जितने भी इंडेक्सिंग थे अब ये कहाँ से आ रहे हैं, जितने भी फाइल्स है उसमें ये जितने भी चला रहे हो आप फ्रेम काउंट, वो क्या हो रहा है यहाँ पे आ रहा है इमेज एस आर सी में, ठीक है। तो हमें बस इसी तरीके से चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, उसको हम इमेजेस को जो ये बनाया था ये ब्लैंक एरे, ठीक है, तो इसमें हम क्या करेंगे, इसको सबको पुश करेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें ऑलरेडी चाहिए वहाँ पे लोड, तो हमें पहले से ही जो है अरे में डेटा को डाल के वहाँ पे रखना पड़ेगा। तो हम क्या कर रहे हैं, इमेजेस, आवाज़ आ रहा था, चेक करना पड़ेगा आवाज़ आ रहा था कि नहीं आ रहा था। ओके, तो हमें क्या करना पड़ेगा, सारे इमेजेस को यहाँ पे ऑलरेडी पुश करके रखना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या करें, इमेजेस डॉट पुश, ठीक है, इमेजेस डॉट पुश क्या करेंगे, जो भी इमेज यहाँ पे बन रही है तो वो इमेज को हम क्या कर रहे हैं यहाँ से ये वाला, ठीक है, हम इसके अंदर कर दिए पुश। अब आ जाओ इसके नेक्स्ट में हम क्या चलेंगे, एक फंक्शन बनाएंगे, ठीक है। क्या फंक्शन बनाएंगे, क्योंकि हमें जो स्केल करना है इमेज। अभी अगर आप देखोगे तो कुछ शो होने वाला है नहीं, ठीक है, मैंने जैसा कि आपसे बताया कि अभी कुछ शो नहीं होगा। यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, ब्लैंक दिख रहा है, क्यों दिख रहा है ब्लैंक, क्योंकि अभी हमने कुछ पूरा कंप्लीट नहीं किया। तो अभी अगर आप मान लो कि चल भी जाता तो हो सकता है कि फ्रेम इधर उधर होता है, इमेज का जो साइज इधर उधर होता है। जब भी हम उसको रिसाइज कर रहे हैं या फिर जब भी हम आ, कुछ भी कर रहे हैं, मतलब रिसाइजिंग ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी आप रिसाइज कर रहे हो उसको तो क्या होना चाहिए कि सेंटर से हमें जो है वो इमेज शो होनी चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक और फंक्शन बनाएंगे और उस फंक्शन को हम यूज़ करेंगे आगे, फंक्शन स्केल, ठीक है, स्केल इमेज, ठीक है। और इसमें हम दो पैरामीटर पास कर रहे हैं, एक I am जी और दूसरा क्या हम पास करेंगे सी टी एक्स, ठीक है, कॉन्टेक्स्ट जिसको हम बोलते हैं। तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, वेरिएबल और यहाँ पे Canvas को, ओ या ठीक है, Canvas, और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं सी टी एक्स के अंदर जो हमारा Canvas है उसको हम, ठीक है। नेक्स्ट हम हॉरिजॉन्टल रेशियो इसका निकालते हैं, एच रेशियो, ठीक है, मतलब हाइट वाइज जो हमारा रेशियो रहेगा वो, ठीक है, मतलब हॉरिजॉन्टल हमारा विड्थ वाइज, सॉरी हॉरिजॉन्टल हमारा विड्थ हो गया, तो एच हम निकाल रहे हैं किससे, Canvas डॉट विड्थ, ठीक है, और उसको हम डिवाइड करेंगे किससे, इमेज का जो विड्थ है उससे, इमेज डॉट विड्थ। थोड़ा सा मैथमेटिकल कैलकुलेशन यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा, तो आप अपना दिमाग इसमें लगा सकते हो क्योंकि बहुत ईजी है। अगर आप कुछ भी यहाँ पे वैल्यू रख के देखो और यहाँ पे इमेज का कुछ भी वैल्यू रख के देखो तो वो आपको क्लियर हो जाएगा किस तरीके से जो है आप यहाँ पे निकाल रहे हो रेशियो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे वर्टिकल रेशियो भी निकालूंगा। वर्टिकल रेशियो हम कैसे निकालेंगे, Canvas सॉरी Canvas, ठीक है, Canvas डॉट हाइट, और इसको हम डिवाइड करेंगे किससे, इमेज का जो हाइट है उससे, ठीक है, इमेज डॉट हाइट।
ओके, अब नेक्स्ट लाइन में हम क्या कर रहे हैं, दोनों का रेशियो कैलकुलेट कर दे रहे हैं, ठीक है। मैथ मिनिमम नहीं, हम मैक्सिमम करेंगे, ठीक है, मैक्स एच रेशियो और वी रेशियो, ठीक है, ये सही है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, सेंटर में हमें सब कुछ शिफ्ट करना, तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे वेयर सेंटर एक बना ले रहे हैं, सेंटर शिफ्ट एक्स, ठीक है। हम एक्स एक्सिस के थ्रू जो इसको सेंटर में करना चाहते हैं तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, Canvas डॉट विड्थ में माइनस कर रहे हैं किसको, इमेज डॉट विड्थ। तो ये सारे जो है ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, जब आप इसमें कोई वैल्यूज़ रख के देखोगे तो वो पता चल जाएगा आपको किस तरीके से वर्क हो रहा है, ठीक है, बाय टू। अब आप बोलोगे भैया ये कैसे आप कैलकुलेट कर रहे हो, तो इसके लिए जो है आपको सिंपली थोड़ा बहुत वही मैंने बोला कैलकुलेशन करना है तो आपको बस थोड़ा सा जो है ये देखो सेंटर द इमेज खुद ही आ गया, मतलब आप सर्च भी कर सकते हो किस तरीके से अगर आपको सेंटर करना कोई भी चीज़ तो आप JavaScript में कैसे उसको सेंटर कर सकते हो, इस तरीके से भी आप फाइंड आउट कर सकते हो। बट ठीक है, अभी आइडिया मिल गया किस तरीके से जो हम सेंटर कर रहे हैं। Canvas का जो विड्थ है, ठीक है, उसमें हम क्या माइनस कर रहे हैं, लेट सपोज अगर आप कैलकुलेट कर दो, ठीक है, कैलकुलेटर खोल ही लेते चलो, मान लो कि ये हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट आपका विड्थ है Canvas का, ठीक है, और उसमें माइनस क्या कर रहे हैं, इमेज का विड्थ। लेट सपोज इमेज का विड्थ कितना हो गया, इमेज का विड्थ लेट सपोज सिक्सटी है, ठीक है, सिक्सटी और रेशियो यहाँ पे, तो रेशियो जो भी आपका यहाँ से निकलेगा वो चीज़, फिर ऊपर से आपको कैलकुलेशन, मतलब सब में एक्चुअली कैलकुलेट करके जो वैल्यू आ गई। लेट सपोज कि हमारे पास यहाँ पे इमेज विड्थ में रेशियो में टू आ रहा था, ठीक है, मान लो कि रेशियो टू आ रहा है और ठीक है टू इंटू, और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इमेज सिक्सटी था ना, तो हम वन ट्वेंटी, ठीक है, मतलब कि हंड्रेड माइनस वन ट्वेंटी किया, माइनस ट्वेंटी आ रहा है, अब इसको कर देंगे डिवाइडेड बाय टू, ठीक है, डिवाइडेड बाय टू मतलब टेन, ठीक है, माइनस टेन। तो ये जो है एक्स एक्सिस पे कहाँ चला जाएगा, माइनस टेन की तरफ चला जाएगा। तो इस तरीके से जो है कैलकुलेशन होगा, जो भी वैल्यूज आएंगी यहाँ से डिपेंड करता है, वो आपका स्क्रीन के हिसाब से जितना भी रहेगा विड्थ और हाइट उस हिसाब से वो कैलकुलेट खुद ही कर लेगा। क्लियर है। अब हमें क्या करना है कि जब भी हम स्केल कर रहे हैं तो पहले वाले जब भी हम अगर स्क्रॉल भी कर रहे हैं या फिर कुछ भी, तो पहले वाला जो इमेज है उसको हमें डिलीट करना होगा, तब हमारा जो है अगला इमेज उस पर लोड होगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे पहले हम डिलीट करेंगे उसको इमेज को, देन हम उसमें ड्रॉ करेंगे इमेज को, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, सी टी एक्स जो कॉन्टेक्स्ट है ऊपर याद करो, यहाँ पे हमने एक कॉन्टेक्स्ट भी बनाया था ये, ठीक है, टू डी एलिमेंट के लिए, तो वही है, ठीक है, टू डी एलिमेंट ही यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं, C T X dot clear rect, ठीक है। इससे क्या होगा, हमारा जो है वो क्लियर होगा। और इसमें हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे जीरो जीरो और Canvas Canvas डॉट विड्थ और Canvas डॉट हाइट, ठीक है, Canvas डॉट हाइट, ठीक है। तो ये जो है हमारा यहाँ से क्लियर हो गया। अब हमें ड्रॉ भी करना है, क्लियर करने के बाद तो ड्रॉ कैसे करेंगे, सी टी एक्स डॉट और ड्रॉ इमेज, ठीक है, ड्रॉ इमेज। इसमें हम क्या कर रहे हैं, कौन सी इमेज ड्रॉ करनी है, जो हमारा I am जी में आ चुका है इमेज उसी को, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो है ये इमेज जो है हमारे पास ऑलरेडी आपको पता है कहाँ से आ रहा है ये सारे इमेजेस, तो वो हम इमेजेस यूज़ कर रहे हैं, क्लियर है। तो ये इमेज और इमेज के अंदर हम क्या कर रहे हैं, ज़ीरो ज़ीरो, और उसके बाद ये एक्चुअली आपका Canvas का जो है यहाँ पे इमेज विड्थ डॉट विड्थ, और उसके साथ साथ क्या हम लगाएंगे इमेज डॉट हाइट, ठीक है। Then इसके बाद हमारा जो सेंटर वाला भी शिफ्ट करना तो हमें सेंटर शिफ्ट भी करना पड़ेगा, और उसके साथ साथ हमें सेंटर वाई में भी शिफ्ट करना तो वो भी करना पड़ेगा, ठीक है। इमेज डॉट विड्थ उसको हम क्या करेंगे, इनटू करेंगे रेशियो से, ठीक है, रेशियो, और उसके साथ साथ इमेज का हाइट जो है उसको भी हम क्या करेंगे, image dot height into ratio, ठीक है। इतना करने से आपका क्या होगा, जो भी चीज़ें हैं वो कहाँ अलाइन होंगी, सेंटर में हो जाएंगी, ठीक है। ये आपका ड्रॉ करने के लिए था, ठीक है। यहाँ पे जो भी चीज़ें है इमेज विड्थ और हाइट और सेंटर से शिफ्ट करना, हमें इमेज का रेशियो वगैरह फाइंड आउट करके हमें जो चीज़ें यूज़ करनी है हमने वो किया। अब नीचे क्या करेंगे, याद करो एक हमने बोला था कि अब इसको हमें रेंडर करना पड़ेगा, ठीक है। बना तो लिया बट रेंडरिंग अभी हुआ नहीं है, ठीक है। तो उसको रेंडर करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक रेंडर फंक्शन बनाएंगे, फंक्शन रेंडर, ठीक है। उसमें हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे स्केल इमेज को जो है हम कर रहे हैं, और जिसके अंदर हमारा क्या होगा, जितने भी इमेजेस है वो आएंगे, इमेजेस, इमेजेस के अंदर हमारा क्या होगा, इमेज सीक्वेंस, ठीक है, इमेज सीक्वेंस, और उसके साथ साथ जो है आपका फ्रेम, ठीक है, इमेज सीक्वेंस डॉट फ्रेम। यहाँ पे जितने भी चीज़ें आप बनाए थे ये देखो ये, ठीक है, इमेज सीक्वेंस बनाया था, और यहाँ पे जो भी फ्रेम था, फ्रेम का वैल्यू क्या था, यहाँ पे जीरो था, तो वही हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे कर रहे हैं इमेज सीक्वेंस, क्योंकि हमें रेंडर करना था, इमेज सीक्वेंस में जो भी हमारा आएगा, और यहाँ पे हमने फॉर लूप लगा दिया था ये, ठीक है, और वैल्यू को हमने इसमें स्टोर भी कर लिया था, क्लियर। तो अब हम क्या कर रहे हैं, इसके अंदर हमें क्या करना है, कॉन्टेक्स्ट पे हम जो है दिखाना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट लगाएंगे। अब जो भी हमें लोड करके रखना, मतलब जो भी पार्ट हमें क्या करना है अब वहाँ पे शो करना है, इमेज, इमेजेस था सॉरी, इमेजेस के अंदर हमारा जो जीरो वाला है उसको हम क्या करेंगे, लोड करके रखेंगे ऑन लोड, ठीक है, पहले से उसको हम लोड करके रखेंगे। अगर हमें वहाँ पे ब्लैंक स्पेस दिखेगा तो फिर लोग पहचान नहीं पाएंगे क्या है, मतलब क्या है, क्यों ब्लैंक स्पेस क्यों दिख रहा है। इस वजह से हमें एक अपना जो पहला वाला जो है उसको पहले से ही लोड करके रखना होगा, तो हम उसको क्या कर रहे हैं, ऑन लोड पहले ही करके रख रहे हैं, किससे, रेंडर से, ठीक है। तो ये हमने कर लिया लोड। अब हम लगाएंगे क्या, GSAP, ठीक है, बट GSAP लगाने से पहले क्या हमारा कुछ आ रहा है यहाँ पे, देख लो, ठीक है, ये अब आ रहा है और लेकिन अभी स्क्रॉल नहीं हो रहा, पहले ही हमारा क्या हो गया, ये लोड हो गया। मैंने बोला ना यहाँ पे जो भी आप लिखोगे, लेट सपोज हंड्रेड लिख दो, तो यहाँ पे जो है गायब हो गया एक्चुअली, ठीक है, क्योंकि अभी ये देखो, ठीक है, रीलोड पे आ रहा है फिर वो गायब हो जा रहा है। तो एक्चुअली अभी हमने GSAP वगैरह लगाया नहीं है, तो इस वजह से स्क्रॉल भी नहीं हो रहा आपका, लेकिन हाँ इमेज आ रहा है प्रॉपर, जो आपने इमेज लगाया है वो आ रहा है। बाकी सब इमेजेस क्यों नहीं आ रहे, क्योंकि हम स्क्रॉल अभी कर नहीं रहे, तो अभी हमें वही करना है, ठीक है। लेकिन हमने यहाँ पे रेंडर फंक्शन जो बनाया था वो हम क्या करेंगे, यहाँ पे रेंडर हमने बोला था ना जब हम बना लेंगे तो उसको यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। तो उसको यूज़ करना तो बनता है, नहीं करेंगे तो फिर बनाए ही क्यों, ओके। तो आ जाओ, और अब जो है इसको थोड़ा स्क्रॉल कर लेते हैं, ठीक है, GSAP आप यूज़ करें, इतना समझ में आ गया। अगर कहीं पे भी कोई भी डाउट हो रहा है तो एक और वीडियो मैंने इसके ऊपर बनाया, आप जाके उसमें भी देख सकते हो, बट उसमें पहले से ही कोड करके मैंने रखा था। तो आपका रिक्वेस्ट ये था कि भैया आप जो स्क्रैच से इसको कोड करो फिर समझाओ, तो मैं इसलिए आज जो स्क्रैच से इसको कोड कर रहा हूँ ताकि आपको सब कुछ क्लियर समझ में आए, ठीक है। फिर भी लगता है कि नहीं आप जो है अगर और बेहतर समझ सकते हो तो वो वाले भी वीडियो देखना, उसमें भी क्लियर हो जाएंगी चीज़ें, दोनों मिला के आप समझ जाओगे, ठीक है। अगर कोई भी डाउट होता है फिर भी दोनों में नहीं समझ में आता, कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट करना कि भैया ये पार्ट मेरे को समझ में नहीं आया, तो मैं आपको हो सकता है अगले वीडियो में और इसको अच्छे से कवर अप कर लूँ और आपको चीज़ें बढ़िया से सिखा दूँ, क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या यूज़ कर रहे हैं, GSAP डॉट टू, अरे भैया पहला बार में यही होता है, ठीक है। GSAP डॉट टू हम यूज़ कर रहे हैं क्या, इमेज सीक्वेंस, ठीक है, इमेज सीक्वेंस, और इसको हम क्या कर रहे हैं, फ्रेम जो है हमारा वो क्या होगा, फ्रेम काउंट माइनस वन, ठीक है, क्योंकि हम जब भी स्क्रॉल करेंगे तो उसमें क्या होना चाहिए, एक एक फ्रेम माइनस होता जाना चाहिए, ठीक है। तो हम वही कर रहे हैं यहाँ पे, frame count minus one, sorry GSAP में इस ये लगता है, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या किया, एक एक माइनस कर रहे हैं फ्रेम को, ठीक है। अब उसके बाद हम स्नैप करेंगे, स्नैप किसको करेंगे, फ्रेम को, ठीक है। अब स्नैप का बात आ गया, स्नैप होता क्या पहले ये चीज़ समझ लो। अगर अभी GSAP का वेबसाइट अपडेट हुआ है, अगर वो दिख जाए तो अच्छी बात है, नहीं दिखे तो फिर पता नहीं। GSAP ड्रैग वाला सर्च करो एक बार और आ जाओ यहाँ पे, कुछ अगर दिख जाए तो अच्छी बात है। और थोड़ा सा नीचे आ जाओ, नीचे एक्चुअली वो एक हमारे पास बॉक्स बना हुआ रहता था, उसमें सब चीज़ें दिखती थी, बट I think वो अपडेट होने के बाद से हट गया, ठीक है। एक्चुअली जैसे ड्रैग हो रहा है ना, यही ड्रैग था, ठीक है, और ये देखो ड्रैग हो रहा है, यही सब था, बट उसमें एक यहाँ पे ऑप्शन था कि अगर हम उसको इस आ, क्या बोलते हैं स्नैप कर दे तो वो एक पर्टिकुलर फिक्स जो है बॉक्स में जाकर फिट हो जाता था। अब यहाँ देखो इधर उधर फ्री घूम रहा है, बट वो वेबसाइट अपडेट होने के बाद इन्होंने हटा दिया है आई थिंक, ठीक है। कोई बात नहीं, आप एक काम करना, ये वाला पार्ट आपको अगर देखना है तो मैंने पिछले वाले जो वीडियो उसमें बताया, आई बटन में जो लिंक दिया हुआ है, मतलब पिछले वीडियो ये नहीं, पिछला जो ये समझाया है थ्री डी कैसे बनाते हैं वो वाली जाके वीडियो देखना, उसमें दिखता है, ठीक है। मैंने बताया, मुझे याद है उस वीडियो में होगा, ठीक है, कोई बात नहीं। स्नैप का मतलब ये होता है कि मान लो कि आपका फ्रेम काउंट जो है यहाँ पे आपने स्क्रॉल किया, वो हो सकता है कि फोर और फिफ्थ के बीच में आके रुक गया, मतलब फोर्थ इमेज और फिफ्थ इमेज के बीच में आके आपका कहीं पे भी रुक गया स्क्रॉल, तो वो 4.5 पे कौन सी इमेज शो करेगा, ठीक है, उसके पास कोई इमेज है नहीं 4.5 पे शो करने के लिए। तो स्नैप यहाँ पे क्या करेगा, जो भी फ्रेम है, मतलब 1 2 3 4 5 इस तरीके से आपने फ्रेम बना के रखा, मतलब इमेजेस ही एक तरीके से, तो वो उसमें होगा फिट, या तो वो 1 पे जाएगा या तो 2 पे जाएगा, मतलब कि अगर आपका 3 और 4 के बीच में जा रहा है, 3.5 पे जा रहा है, तो या तो वो 3 पे चला जाएगा या फिर 4 पे चला जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम क्या यूज़ कर रहे हैं, इस स्नैप यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। बस इतना समझ लो, कोई भी पॉइंट वाली वैल्यूज़ नहीं आएंगी जब भी हम इसको यूज़ करेंगे। तो ईज हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे नन कर रहे हैं, क्योंकि हमें अभी कोई एनिमेशन नहीं चाहिए अलग से, तो ईज हम कर दिए नन। और यहाँ पे क्या लगाएंगे, Scroll Trigger प्लगइन, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी जो है इसका लिंक करके रखा, तो कोई दिक्कत है नहीं। ट्रिगर, ठीक है, Scroll Trigger में हम क्या लगाएंगे, स्क्रब प्रॉपर्टी लगाएंगे, क्योंकि हमें जो है रिवर्स एनिमेशन भी देखना है, तो हम रिवर्स एनिमेशन के लिए यहाँ पे वो चीज़ लगाएंगे, ठीक है। अब ट्रिगर करेंगे किसको, पहले मार्कर ऑन कर लेते हैं, मार्कर्स, और खैर मार्कर अभी शो होगा नहीं, बट ठीक है। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ट्रिगर कर लेते हैं। ट्रिगर हमने क्या किया, डॉट पार्ट थ्री के अंदर जो हमारा क्या था, Canvas था, ठीक है, Canvas, उसको हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे ट्रिगर कर रहे हैं, ठीक है। ये एक्चुअली ओरिजिनल वेबसाइट है, ओके हाँ यहाँ पे, ठीक है। अभी भी स्क्रॉल नहीं हो रहा है क्योंकि हमने उस तरीके से अभी बनाया नहीं है। आ जाओ, तो अभी क्या होगा, स्टार्ट से हम क्या कर रहे हैं इसको जीरो, ठीक है। कहाँ से स्टार्ट होगा, S T A R T, start हम कहाँ से करेंगे, जब भी इसका टॉप जो है जीरो पे रहे, ठीक है, टॉप मतलब स्क्रीन, ठीक है, स्क्रीन का यहाँ जो टॉप पे पहुंच जाए और ये वाला सेकंड, ये वाला जो पार्ट है, जैसे ये वाला पार्ट यहाँ टॉप पे पहुंच जाए तब हमारा ये एनिमेट होना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, टॉप और जीरो परसेंट हम कर दे रहे हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, दोनों लिख सकते हो, टॉप टॉप भी लिख सकते हो तब भी काम करेगा, जीरो नहीं भी लिखोगे तो ठीक है। एंड कर रहे हैं कहाँ पे, जब भी बॉटम इसका बॉटम पे आ जाए, ठीक है, बॉटम बॉटम जीरो, ठीक है, बॉटम कहाँ चला जाए, जीरो पे। और यहाँ पे एरर इसलिए शो कर रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे कॉमा नहीं लगाया मेरी प्यारे दोस्त, ठीक है। अब एक काम और करना है कि आपको क्या करना है, ऑन अपडेट, जो भी चीज़ें हम क्या कर रहे हैं अपडेट कर रहे हैं, मतलब स्क्रॉल हो रहा है ना यहाँ पे, तो अपडेट तो करना पड़ेगा। और अपडेट हम क्या कर रहे हैं, रेंडर, ठीक है, जितने भी रेंडर फंक्शन हमने बनाया है उसके थ्रू हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे अपडेट कर रहे हैं। ओके, अब सही क्लियर है। तो क्या अभी भी शो हो जाएगा? बिल्कुल नहीं होगा मेरे प्यारे दोस्त, अभी आपको Scroll animation लगा नहीं है, तो स्क्रॉल के लिए अभी हम दो और GSAP की चीज़ें लगाएंगे तब जाके आपको एनिमेशन देखने के लिए मिलेगा। आ जाओ, तो GSAP डॉट टू फिर से हम बनाते हैं, GSAP डॉट टू, और GSAP डॉट टू में हमने क्या बनाया यहाँ पे, डॉट पार्ट थ्री के अंदर जो हमारा Canvas है उसको हम टारगेट कर रहे हैं, और उसमें हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, Scroll Trigger लगा रहे हैं, Scroll Trigger, और Scroll Trigger हम इसको आप कहाँ से सेट कर रहे हैं, scrub to trigger part three को कर रहे हैं, ठीक है। एक्चुअली ये पार्ट हमारा कौन सा एक्स्ट्रा आ गया यार, अच्छा सॉरी यहाँ पे ये नहीं लगा,
के बाद कोलन लगेगा।
ओके सॉरी, ये ए आई भी जो है थोड़ा पागल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया हमने, ट्रिगर किया किसको, पार्ट थ्री, बट यहाँ पे हम Canvas को यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं सीधा पार्ट थ्री को टारगेट करके, क्योंकि हम स्क्रॉल किस पे कर रहे हैं, ट्रिगर हमें करना है पार्ट थ्री पे। जब भी हम पार्ट थ्री पे जा रहे हैं तब हमें जो है स्क्रॉल देखने के लिए मिलना चाहिए, ठीक है। तो एक अगर आपको देख पा रहा तो बहुत हल्का सा एक जो है फ्रेम आगे पीछे हो रहा है, आप ध्यान से देखो एक हल्का आगे पीछे हो रहा है फ्रेम, ठीक है, अभी पूरा होगा, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है। तो हमने क्या किया यहाँ पे जो है ये चीज़ तो किया, बट स्टार्ट हमने कहाँ से किया, टॉप से, टॉप से नहीं करना भैया, जब भी हमारा बॉटम जीरो पे हो तब हमें करना है, ठीक है। तो बॉटम हम कहाँ कर रहे हैं, जीरो पे, ठीक है, स्टार्ट, और इस प्रॉपर्टी डाल दो कि नन रहे, तो इसको करते हैं नन, और इसके बाद एक और हमारा बच गया क्या, Scroll Trigger, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या कर रहे हैं, Scroll Trigger क्रिएट कर रहे हैं, तो Scroll Trigger डॉट क्रिएट, और क्रिएट में हम क्या करेंगे यहाँ पे, ट्रिगर ट्राई नहीं ब्रो, ट्राई नहीं, ट्रिगर, ठीक है। ट्रिगर हम किसको कर रहे हैं, पार्ट थ्री को ही कर रहे हैं, dot part three dot part three, ठीक है। अब इसके अंदर जो है हम क्या कर रहे हैं, पिन ट्रू कर रहे हैं, क्योंकि हमें अगर यहाँ पे पिन ट्रू नहीं किया तो क्या होगा, वो स्क्रॉल होकर नीचे चला जाएगा, ठीक है। हमें क्या चाहिए कि यहाँ आने के बाद वो पिन हो जाए, मतलब यहीं रुक जाए, तब हमारा पूरा जब तक एनिमेशन खत्म नहीं होता, याद करो मैंने पहले ही बताया, अगर आपको ये पूरा एनिमेट करना है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आके पिन ट्रू करना पड़ेगा, तब जाके ये पूरा एनिमेशन खत्म होगा, तब आगे आप मूव करोगे। तो यहाँ क्या करेंगे, हम पिन ट्रू कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, यहाँ स्टार्ट कर रहे हैं इससे बॉटम हंड्रेड से, ठीक है, बॉटम से और हंड्रेड परसेंट से, ठीक है। तो वो नीचे से एकदम जो है आपका स्टार्ट होगा, क्लियर है। अब इसके बाद ये फंक्शन जो है आपका बन गया, ठीक है, बट चल नहीं रहा, ठीक है। ये हमारा बन तो गया बट चल नहीं रहा है। क्यों नहीं चल रहा है, क्योंकि ये कॉल नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो एक काम करेंगे, जितने भी चीज़ें हमने बनाई है ना, इसको हम एक फंक्शन में जो है इसको डालते हैं, ठीक है। यहाँ से उठाया, कट किया, भैया आप क्या कर रहे हो, इतना मेहनत से इतना लिखा और सीधा उड़ा दे रहे हो, तो ऐसा नहीं करो, ठीक है। तो हम एक काम कर रहे हैं, यहाँ पे फंक्शन बना रहे हैं, लेट सपोज कि इमेज नहीं, इमेज नाम नहीं देते, कैमरा देते हैं, ठीक है, कैमरा वन, ठीक है, या फिर कैमरा ही देते हैं अभी के लिए। और यहाँ पे हम एक क्या कर रहे हैं, फंक्शन बना रहे हैं, और उस फंक्शन के अंदर जो अभी हमने पूरा का पूरा पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, हम कॉल करेंगे नीचे, ठीक है। डायरेक्ट जो हमारा नाम था, कैमरा हमने नाम दिया था ना, कैमरा, और यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम उसको कॉल कर रहे हैं, ठीक है। आ जाओ, अब देखते हैं चल रहा है या नहीं, ठीक है। ओके भैया नहीं चल रहा ही, तो प्रॉब्लम कहाँ हो गई, ठीक है। तो प्रॉब्लम को समझते हैं, कहाँ हो गई प्रॉब्लम।
2,000 years later.
तो दोस्तों काफ़ी रिसर्च करने के बाद हमें पता चला कि कहाँ मिस्टेक था। एक्चुअली मिस्टेक सिर्फ एक लेटर में था, जिसके वजह से हमारा ये पूरा कोड जो है, मतलब पूरा कोड बोल रहा हूँ, हाँ पूरा कोड ही तो है, ठीक है, पूरा ये जो आउटपुट है ये शो नहीं हो रहा है, ठीक है, सिर्फ एक लेटर की वजह से। वो लेटर कौन सा है, ये भूतनी के ये जो एस है ये बड़ा होगा, ठीक है। ये एस सिर्फ बड़ा होने के चक्कर में ये मेरा आधा घंटा खा गया कि मिस्टेक हो कहाँ रहा है एक्चुअली, और मेरे दिमाग से निकल गया कि Scroll Trigger इस तरीके से लिखते हैं। अब अगर आप देखोगे तो ये बाकायदे काम कर रहा है, ठीक है। ये पूरा का पूरा सिर्फ और सिर्फ एस के कारण, देख लो अगर मैं इसको छोटा एस कर दूं तो देखो ये काम नहीं कर रहा, ठीक है। और हमने यहाँ तक बनाया था पूरा डिटो जो सेम कोड है वही है, ठीक है। बस यहाँ पे हमारा स्क्रॉल पे काम नहीं कर रहा था सिर्फ और सिर्फ इस एस के वजह से, ठीक है। तो इसको करना पड़ेगा कैपिटल, तब जाके जो है ये आपका चलेगा, ठीक है। ये देखो क्लियर है। तो जो हमें एनिमेशन चाहिए था कि स्क्रॉल पे हम ये चीज़ क्रिएट करें, ये देखो स्क्रॉल पे एकदम परफेक्टली चल रहा है, क्लियर है। ओके तो दोस्तों अभी तक आप देख पा रहे हो यहाँ तक जो है हमने क्रिएट कर लिया, बट इसमें भी एक प्रॉब्लम हो रहा है कि ये जो स्क्रॉल बार एक्स्ट्रा आ रहा है और ये भी इधर से एक्स्ट्रा आ रहा है, तो इस स्क्रॉल बार को कैसे हटाएंगे, तो सिंपली आप सर्च भी कर सकते हो, ठीक है। क्या तो यहाँ पे स्क्रॉल बार रिमूव CSS, अगर आपको आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं, हेल्प ले लो गूगल की। तो यहाँ पे आपको एक दिख रहा डब्ल्यू एस थ्री का जो है वो यहाँ पे है, ये वाला लाइन कॉपी कर लो और यहाँ पे आ जाओ। और हम चाहते हैं कि किसी में भी हमारा स्क्रॉल बार शो ही ना हो, ठीक है। हम वैसे भी बनाना चाहते हैं इस तरीके से कि हमारा स्क्रॉल बार शो ही ना हो, तो आप क्या कर सकते हो इस तरीके से जो है वेब किट लगा सकते हो और यहाँ एग्जाम्पल है। तो हम क्या कर रहे हैं, जितना भी है उसमें हम स्टार मतलब कि यूनिवर्सल सेलेक्टर करके हम क्या कर दे रहे हैं कि हमें शो ही नहीं करना, ठीक है। पूरा का पूरा जो है वेब किट स्क्रॉल बार जो है उसका हटा दे रहे हैं, डिस्प्ले कर दे रहे हैं ना। तो अब क्या होगा, यहाँ पे आ जाओ और यहाँ पे देखो एक भी स्क्रॉल बार शो नहीं हो रहा, तो हमें उसी तरीके से चाहिए कोई भी हमें स्क्रॉल बार शो ही ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये वाला तो आपका आ ही रहा है एनिमेशन, उसके बाद नीचे आ जाओ, ये भी देखो आपका एनिमेशन काम कर रहा है और इधर लेफ्ट साइड जो स्क्रॉल बार था वो हट चुका है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इतना अगर आपने क्रिएट कर लिया तो आप कमेंट करो कि इतना हमने बना लिया भैया, अब आगे का बताओ। तो आगे जो यहाँ पे टेक्स्ट आ रही है और भी चीज़ें जो आया, ठीक है, यहाँ पे आ गया सेम इसी तरीके से, बाकी ये स्क्रॉल पे हम लोग बना लेंगे, scroll trigger पे ये चीज़ें बन जाएंगी। और उसी तरीके से फिर सेम ये वाला पार्ट भी जो है सेम उसी तरीके से बनेगा, फिर यहाँ पे भी आ रहा। तो मैं इसको अगर समझ में नहीं आता आपको ऊपर वाला तो फिर जो इसको हम लोग क्रिएट करेंगे यही वाला पार्ट को, और फिर हम लोग देखेंगे कैसे और भी चीज़ें बनाई जा रही है। बट इतना अगर समझ में आ गया तो मेरा यकीन मानो आप बेहतर लेवल पे आप और भी चीज़ें क्रिएट कर सकते हो। ये सब भी फिर बहुत आसान है, ठीक है। ये देखो काफ़ी आसान है ये सब, जब अगर एक बार आपने ये क्रिएट कर दिया तो फिर ये आसानी से सब कुछ बन जाएगा, ठीक है। तो पहले तो आप इतना क्रिएट कर लो, उसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और ये काफ़ी जो है, अगर मुझे इस वीडियो पे दिखा सफिशियंट कि हाँ भैया आप जो है अच्छा खासा जो है इस पर रिस्पॉन्स दिखा रहे हो, देन मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा। अगर आप इस पर रिस्पॉन्स नहीं दिखाओगे तो कोई वीडियो लाने का मेरा मतलब है नहीं, ठीक है। तो मैं दूसरे वीडियो पर स्विच कर जाऊँगा और काफ़ी जो है इंटरेस्टिंग सा चीज़ है, बट मुझे पता है कि आप कर दोगे, ठीक है। काफ़ी अच्छा खासा रिस्पॉन्स दिखाओगे, तो उम्मीद है आपसे कि आप इस वीडियो पे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिखाओ। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो। जाने से पहले एक बात और मैं बता दूं कि ये सब जो है कुछ बहुत प्रीमियम जो कोर्सेज हैं हमारे, उसके अंदर हम ये सारी चीज़ें सिखाते हैं, बट आप एज हमारे सब्सक्राइबर हो तो आपको ये सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट मैं दे रहा हूँ। तो बस छोटी सी चीज़ मैं आपसे ये मांगूंगा कि आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और जो हमारा इस साल का टारगेट है जो कि टेन के इस साल 2023 का जो टारगेट है वो पूरा कराने में आप मेरी हेल्प करो। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हैप्पी दिवाली सबको, हमारा भाई भी आपको हैप्पी दिवाली बोल रहा है, ठीक है।
हैप्पी दिवाली गाइस।
तो पता नहीं आवाज़ आया या नहीं आया, बट ठीक है, आप भी उसका चेहरा देखोगे अभी नेक्स्ट वीडियो में, हो सकता है उसका चेहरा आपको देखने के लिए मिल जाए। तब तक के लिए bye, tata, see you again.